Hello and welcome to our YouTube channel. आज मैं आपको बताने जा रही हूँ gajar ki kanji बनाने की रेसिपी। और ये gajar ka khatta pani होता है जिसे कि होली के टाइम पर ही बनाया जाता है प्रेफरेबली। और ये बहुत ही टेस्टी होता है पानी, खट्टा पानी होता है गाजर का। और जितना ये टेस्टी होता है उतनी ये आसानी से बनता है। और इसे बनाने का जो उद्देश्य होता है, जो पर्पस है, वो ये है कि होली के टाइम पे हम बहुत ज़्यादा पकवान खाते हैं, मिठाइयाँ खाते हैं, मैदा और इस तरह की तली भुनी चीज़ें खाते हैं, तो वो खाना जो भी हमने खाया है वो आसानी से डाइजेस्ट हो जाए, हज़म हो जाए, इसलिए इस पानी को बनाया जाता है। और जितना ये टेस्टी होता है उतना ज़्यादा ही ये फ़ायदा भी करता है। तो चलिए बनाना। तो यहाँ पर मैंने आधा किलो गाजर ली है, ये आधा किलो से थोड़ी ज़्यादा है लेकिन मैं काम में आधा किलो ही लूँगी। और आधा किलो के हिसाब से हम जो पानी लेंगे वो होगा करीब दो से ढाई लीटर पानी। अब क्या करना है कि इन गाजरों को अच्छे से धो इनको छीलेंगे और फिर उसके बाद इनके हम टुकड़े करेंगे। लेकिन ये करने से पहले हम एक भगोनी में या फिर एक कुकर में पानी गर्म करने के लिए रख देंगे, जिसमें हम इन गाजरों को उबलने के लिए छोड़ेंगे। तो पहले आप पानी रख दीजिए गैस पर, तेज़ गैस पे आपको रखना है। और इस दौरान आप क्या करिए कि इन गाजरों को अच्छे से धो लीजिए और फिर इनको छील कर इनके छोटे-छोटे करीब ढाई से तीन इंच तक के आपको इस, इनके पतले और लंबे टुकड़े करने हैं। ढाई इंच तक के लंबे टुकड़े करें और पतले होने चाहिए इस तरह के जैसे हमने किए हैं। और ये हमने पानी भी उबलने रख दिया था साथ के साथ, तो ये उबल चुका है अच्छी तरह से। अब इस उबले हुए पानी में हम इन गा-, इन गाजरों को हम करीब दस मिनट तक उबलने के लिए छोड़ देंगे। इन गाजरों को ज़्यादा सॉफ्ट नहीं करना है, बिल्कुल गलाना नहीं है। अगर आप कुकर में इनको उबाल रहे हैं तो आप ध्यान रखिए कि उसके ऊपर आप कोई प्लेट से इन्हें ढकिए। आपको उसके बाद ये गाजर देखिए पक जाएंगी, इनको ज़्यादा नहीं पकाना है, थोड़ी सी गल जाए आपको इतना ही इनको गलाना है। अब इन गाजरों को ठंडा होने के लिए छोड़ देते हैं और जब तक हम अपना मसाला बना लेते हैं उसके लिए हमें चाहिए राई। हमने आधा किलो गाजर ली थी, उसके हिसाब से हम पचास ग्राम राई ले रहे हैं, जिसे हम मिक्सी में पीस लेंगे। इसको दरदरा हम पीसेंगे। और हमें लेने हैं मसाले। मसालों में हमने यहाँ पे लिया है तीन चम्मच हल्दी, थोड़ी सी हमने हींग ली है, करीब तीन चम्मच हमने नमक लिया है अगर, और तीन चम्मच ही मिर्ची ली है। अगर आपको नमक और मिर्ची बाद में अगर आपको कम लगता है जब ये पानी हो जाता है तो उसके बाद भी आप इसे डाल सकते हैं। और यहाँ पर हम लेंगे कोयले, जो लकड़ी के कोयले होते हैं उन्हें लेना है और उन्हें गैस पर गर्म होने के लिए डायरेक्ट गैस पर आप छोड़ दीजिए। जब ये कोयले लाल होने लगेंगे तब इन्हें नीचे उतारना है, तब तक इन्हें होने दीजिए जब तक ये लाल ना दिखने लगे आपको। और इस तरह की बरनी हम एक लेंगे जो कि अचार के लिए काफ़ी यूज़ की जाती है, और इस बरनी के अंदर ही हम gajar ka pani बनाएंगे। तो देखिए ये अब जो कोयले हैं आपको लाल दिख रहे हैं, इन पर हम डालेंगे करीब आधा चम्मच हमने घी डाला है और उसके ऊपर हमने हींग रख दी है। और ये जो धुआं है ये जैसे आया वैसे ही हमने अपनी बरनी उल्टी करके रख दी है।
इस तरह से आपको रख देना है ताकि जितना भी फ्लेवर जाएगा, हींग का, कोयले की जो खुशबू जाएगी और घी जाएगा, उन सब का जो धुआँ है वो बरनी के अंदर आ जाएगा और वो ही इस गाजर के पानी में, गाजर के पानी को फ्लेवर देता है। पाँच सात मिनट तक ही आप इसे होने दीजिए क्योंकि जो धुआँ है वो निकलता रहेगा जब तक कि कोयला गर्म रहेगा। तो आपको इसे उल्टा ही रहने देना है, इसे बिल्कुल हिलाना नहीं है। जब आपको लगे कि ये धुआँ निकलना बंद हो गया है कि पाँच मिनट वैसे भी आप मान लीजिए इतना टाइम लगता ही है, उसके बाद आपको इस बरनी को सीधा करना है और इसके मसाले डाल दीजिए और गाजर डाल दीजिए और गाजर डाल के आप इसको हिला दीजिए। इस तरह से सारा आपको डाल देना है इसमें और इसकी बरनी को बंद कर देना है और इसे हम रखेंगे धूप में। इसे धूप में रखना है और जैसे ही धूप चली जाए शाम के टाइम तो इसे हम अंदर रख लेंगे। नेक्स्ट डे हम वापस से इसे बाहर रख इस पानी को हमें तीन से चार दिन तक बाहर रखना है क्योंकि तभी इसमें खट्टापन आएगा, तब तभी ये पानी बनता है तो आपको इतने दिन तो देने ही पड़ेंगे। और आप इसको चौथे दिन चौथे दिन सुबह आप इसे देख लीजिए कि क्या ये पानी बन गया है। आप टेस्ट करेंगे, अगर आपको लगता है नमक और मिर्ची कम है तो आप उन्हें तब भी और डाल सकते हैं, अगर आप ज़्यादा तीखा खाते हैं तो। वैसे जैसे जितना मैंने हिसाब बताया वो काफ़ी है इस पानी को स्वाद बनाने के लिए। इस बात का ज़रूर ध्यान रखें कि बीच-बीच में इस पानी को आपको हिलाते रहना है, मिक्स करते रहना है आपको। तो आप इसे खोलकर आप हिलाएं इसे। इस पानी का सबसे बड़ा फ़ायदा जैसे मैंने बताया कि हाज़मा ठीक रखता है और ख़ासकर ये जैसे होली पर जो लोग नशा करते हैं उनके लिए भी काफ़ी अच्छी चीज़ है क्योंकि इससे नशा उतर जाता है। तो आप भी ट्राई करिए, आप भी बनाएं, बताएं हमें कैसा लगा। Thanks for watching.